नमस्कार दोस्तों, bpsc ने अपना डेट लगभग एक महीना बढ़ा दिया है। एग्जाम अब दो दिन होगा, तेरह और चौदह दिसंबर को। ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, लगभग 2000 सीटें हैं और इतनी बड़ी वैकेंसी bpsc के इतिहास में अभी तक नहीं आई है और आने वाले साल में भी उम्मीद नहीं है कि इतनी बड़ी वैकेंसी आएगी। तो अब इसकी तैयारी कैसे करें? एक सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि तैयारी कैसे करें, सेल्फ स्टडी करें या कोई क्लासेस ज्वाइन करें, कौन सी किताबों को पढ़ें। बहुत सारी ऐसी समस्याएँ, ऐसा डाउट सभी के मन में आता है। जो लोग तो एक्सपीरियंस हैं, एक दो साल पढ़ाई कर चुके हैं, उनके लिए आसान है कि सिर्फ प्रैक्टिस करें, रिवीजन करें, हो जाएगा। लेकिन जो लोग नए हैं, जिन्होंने बिल्कुल पढ़ाई नहीं किया है या थोड़ा बहुत पढ़ाई किया हुआ, क्या इस एग्ज़ाम उनके लिए संभव है? देखिए, जीवन में एक चीज़ मान के चलिए कि जीवन में असंभव कुछ भी नहीं है और जीवन में आसान भी कुछ भी नहीं है। आसान है केवल सोना और खाना, और मुझे लगता है सोना खाना भी आसान नहीं है। आप एक बार गरीब के उसमें जाइए, बस्ती में जाइए, तो बारिश में पानी चूता है तो ना वो सो पाते हैं ढंग से, ना खा पाते हैं। तो जीवन में आसान कुछ भी नहीं है, हर चीज़ के लिए परिश्रम करना है। अब डिपेंड ये करता है कि आपको जो सफलता मिलेगी वो कितना आपने परिश्रम किया उस पर मिलेगी। एक छोटा सा उदाहरण देना चाहता हूँ कि क्लास में पहली, दूसरी, तीसरी या पांचवी क्लास में तीस बच्चे, पैंतीस बच्चे होते हैं, सेम माइंडसेट, क्योंकि छोटे बच्चे हैं, सेम किताबें, सेम टीचर, सेम इन्वायरमेंट, और कुछ बच्चे उसमें टॉप करते हैं, कुछ बच्चे उसमें फेल करते हैं, कुछ बच्चे एवरेज रहते हैं। डिपेंड ये करता है कि आपने कितना परिश्रम किया है, आपने कितना मेहनत किया है, सफलता आपको वहीं से मिलती है। तो जो अब तेरह दिसंबर को एग्ज़ाम हो रहा है, उसकी तैयारी अगर आप अभी से करना चाहते हैं तो मैं यही बार-बार कहूँगा कि ये पहला चरण है पीटी, और पीटी के लिए आपको थोड़ा बहुत सुपरफिशियल नॉलेज भी हो तो काम चल जाता है। और ये जो समय है, ये समय आसान नहीं है कि आप आसानी से हंसते गाते तैयारी कर लीजिएगा, लेकिन अगर आप अपने हर चीज़ दाव पे लगा के तैयारी करना चाहते हैं तो ये नामुमकिन भी नहीं है। साठ दिन का एक हमारा SRS का कोर्स है जिसके डिटेल्स मैं बताऊंगा, और अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो उस SRS के जो प्लानर है वो टेलीग्राम ग्रुप में रहेगा, वहाँ से आप लेके सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप में कंसिस्टेंसी नहीं है, सबसे बड़ी बात दिक्कत ये होती है कंसिस्टेंसी नहीं होती हम में सबसे सबसे ज़्यादा लोगों में। हम लोग तीन दिन चार दिन मोटिवेट होकर पढ़ते हैं और पांचवें दिन क्या करना है नहीं करना है, छोड़ो यार, हटाओ यार, बहुत सारी समस्याएं हैं, और इधर उधर करते हुए अपना टाइम पास करते हैं और फिर से डाइवर्ट हो जाते हैं। फिर से जीवन में कोई प्रॉब्लम आता है, कोई परेशानी आती है तो फिर लगता है यार काश कर लिया होता है। तो ये काश जो है, मैं हमेशा कहता हूँ, मुझे नफरत है इस सबसे। आप एक बार जी तोड़ मेहनत करके देखिए, हर चीज़ संभव है। इसी पृथ्वी पे तो जन्मे हैं जितने भी लोग हैं, जितने भी महान लोग हैं हर फील्ड में, क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली इसी में तो जन्मे हैं और कई लोग अभी तक क्रिकेट खेल रहे हैं लेकिन सफलता नहीं पा पाते। क्यों? क्योंकि वो उस हद तक नहीं जाते हैं जिस हद तक सफलता चाहिए। पानी खौलाने के लिए उस हद तक आपको गैस को रखना पड़ेगा ऑन जब तक पानी नहीं खौल जाता है। बीच में आप गैस बंद कीजिएगा तो पानी नहीं खौलेगा। और कोई बोले कि मेरी किस्मत खराब है कि पानी नहीं खौलता है तो बिल्कुल गलत बात है। आपको उतनी देर तक उसको हीट देना पड़ेगा। वैसी सफलता पाने के लिए आपको उतनी देर तक उसको हीट देना पड़ेगा, उतना पढ़ना पड़ेगा, उतना तपना पड़ेगा, तब आपको सफलता मिलेगी। जो साठ दिन का कोर्स है, एक बार मैं डिटेल्स दिखा देता हूँ उसका। ये साठ दिन का कोर्स है और इस साठ दिन के कोर्स में ये आपको जीरो लेवल से पढ़ाया जाएगा। मैं थोड़ा और डिटेल्स इसका दिखा देता हूँ आपको। ये बैच का नाम है हुंकार। ये तेरह अक्टूबर से स्टार्ट होगा। तेरह अक्टूबर को इंट्रोडक्शन क्लास चलेगी, फिर उसके आगे ये बैच स्टार्ट होगा। इस बैच में आपको क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी वो जान लीजिए। एक तो इसका नाम है हुंकार, क्योंकि ये आप हुंकार भरिएगा अपने भविष्य के लिए, अपने वर्तमान के लिए, सभी चीज़ के लिए। ये पीटी कोर्स है, जीरो लेवल से इसमें पढ़ाया जाएगा और सही में जीरो लेवल से पढ़ाया जाएगा। मेंटरशिप गाइडेंस मिलेगी, कैसे तैयारी करना है, कैसे हर चीज़ को मैनेज करना है। डेली होमवर्क दिया जाएगा, हर क्लास के बाद एक होमवर्क दिया जाता है कि कैसे आप उस चीज़ को रिवाइज कर सकें। रिवाइज करने का मतलब ये होता है कि आप क्लास में पढ़े एक बार और क्लास में पढ़ने के बाद किताब बंद कर देते हैं, फिर आप बीस दिन बाद रिवाइज करते हैं। नहीं, इसमें आपको क्या होगा, होमवर्क दिया जाएगा। होमवर्क जाने के बाद क्या होगा, आप जब दोबारा होमवर्क करेंगे उस बारह घंटे में तो आपका एक बार वो टॉपिक रिवाइज हो जाएगा। फिर उसके बाद क्लास में डिस्कशन होगा तो दो बार आपका रिवाइज हो जाएगा। तो वही कॉन्सेप्ट है होमवर्क देने का। जैसे स्कूल के बच्चों को होमवर्क दिया जाता है, यहाँ आपको होमवर्क दिया जाएगा। इसमें पूरा कोर्स कराया जाएगा, लाइव क्लासेज होंगी और उसको बाद में रिकॉर्डेड क्लास से भी आप देख सकते हैं। और हर संडे को टेस्ट होता है, ऑनलाइन टेस्ट होता है, जिसमें आप अपना रैंक, परफॉर्मेंस सब चीज़ चेक कर सकते हैं। और पूरे कोर्स के दौरान आपको दस हज़ार एम सी क्यू प्रैक्टिस कराया जाएगा, जो कि आपकी तैयारी को कंप्लीट कर देगा। क्यों? क्योंकि प्रैक्टिस से ही आपके डाउट क्लियर होते हैं। अब ये कोर्स कैसे करना है, क्या करना है, एक बार इस पर भी मैं डिटेल्स दिखा देता हूँ। देखिए, ये आपका 70th BPSC का जो हुंकार बैच है उसके लिए चौदह तारीख से क्लासेस स्टार्ट होंगी। पहली क्लास होगी आपकी मिडाइवल हिस्ट्री की और पॉलिटी की, ठीक है। लगभग बीस क्लास में हिस्ट्री और मिडाइवल खत्म हो जाएगा। दिन में दो क्लासेज होंगी, एक से डेढ़ घंटा इसका ड्यूरेशन रहता है क्लास का। और उस ड्यूरेशन में आपको क्लास में जो डाउट्स है सभी डाउट क्लियर किए जाएंगे लाइव क्लासेस में। और आप बाद में देखते हैं तो बाद में आपको डाउट क्लासेस चलती हैं, उसमें आप क्लियर कर सकते हैं। तो चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह का देख सकते हैं। उसके बाद आपका स्टार्ट होगा इसमें हिस्ट्री, साथ में आपका बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री स्टार्ट हो जाएगा, इकोनॉमिक्स स्टार्ट होगा, ज्योग्राफी स्टार्ट होगा और फाइनली इसमें आपका मैथ्स स्टार्ट होगा। और ये क्लासेज आपके आठ दिसंबर को ख़त्म हो जाएंगे।
तो इस बैच में दो तीन चीज़ मैं ऐड करना चाहता हूँ कि इस बैच में आपको मेहनत करना है। मैं क्लियरली बता देता हूँ, इस बैच में ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको कोई शॉर्टकट दिया जाएगा, कोई शॉर्टकट नहीं दिया जाएगा। इसमें आपको पूरा डिटेल्स पढ़ाया जाएगा, शॉर्टकट नहीं होगा, डिटेल पढ़ाई होगी, मेहनत आपको करना है, डिटेल आपको पढ़ाया जाएगा, आपको हार्डवर्क करना है, ये इंपॉर्टेंट है। अगर इसके लिए आप तैयार हैं, अपना सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हैं नींद आराम को, तो आप ज़रूर सफल हो सकते हैं। और दस हज़ार क्वेश्चन प्रैक्टिस कराया जाएगा। और फाइनली इसमें जो मेंटरशिप गाइडेंस है वो रेगुलरली मेरे द्वारा ऐप पे या फिर यूट्यूब के माध्यम से मैं आता हूँ और लाइव क्लासेस हम लोग बात करते हैं। तो ये तीन चार चीज़ें हैं। कोई ऐसा नहीं है कि आपको जन्म घुट्टी दे देंगे और आप उसमें रातों रात उसमें कुछ चमत्कार हो जाएगा, कुछ भी नहीं है वैसा। इसमें सिर्फ आपको मेहनत करना सिखाया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, रगड़ के मेहनत करना है। एक चीज़ याद रखिएगा जीवन में कि किसी भी चीज़ को पाने के लिए उस हद तक मेहनत कर दीजिए, सफल हो जाइएगा। सफलता का सिर्फ एक ही मापदंड है, एक ही क्राइटेरिया है कि आप कितनी मेहनत कर रहे हैं। जो आज से पढ़ेगा वही दौड़ जीतेगा। समझ लीजिए ऐसा ही है जैसे कि रेस है, जो दौड़ेगा वो जीतेगा, जो नहीं दौड़ेगा वो नहीं जीतेगा। पहले क्या किया, बाद में क्या किया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्यों? क्योंकि bpsc ने अपना पैटर्न बदला है। जो लोग पहले से तैयारी कर रहे थे उनको भी उसी लेवल पे पहुंचा दिया गया है। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, या तो सेल्फ स्टडी कीजिए या आप किसी भी क्लासेस से आप गाइडेंस ले सकते हैं, लेकिन तैयारी ज़रूर कीजिए। इस बार बहुत आसान रहेगा क्योंकि 2000 सीट के कारण कट ऑफ कम जाएगा, तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप सफल हो सकते हैं, अपने ड्रीम को पूरा कर सकते हैं। एक जाते जाते लाइन बोलना चाहूँगा कि कुछ इस कदर निभाओ अपने किरदार को, कुछ इस कदर निभाओ अपने किरदार को कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजते रहें। ऐसा नहीं कि आए भीड़ का हिस्सा बने और चले गए, कोई जाना भी नहीं, कोई जान पहचाना भी नहीं। तो थोड़ी सी मेहनत से जीवन बदल सकता है और सही में जीवन बदलता है। तो अगर इंटरेस्टेड हैं आप तो ज़रूर तैयारी में उतरिए और कोशिश कीजिए कि जीवन को सफल बनाएं। धन्यवाद।